आप भी online payment का मोड अपनाते हैं, अगर आप भी Amazon pay, phonepe, Google pay और Paytm यूज करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बेहद ज़रूरी है। बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली ये वीडियो आपके लिए, क्योंकि अगर आप भी दिन भर में मैक्सिमम ट्रांजैक्शन जो है online करते हैं तो आपको ये वीडियो पूरा ज़रूर देखना चाहिए। अगर आप लोग अमेजोन के Amazon pay है, अगर आप उसके उपभोक्ता हैं और अगर आप दिन में लगभग 20 ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपके लिए वीडियो बेहद ज़रूरी है, क्योंकि Amazon pay ने लिमिट लगा दी है। अब आप एक दिन में एक लाख से ज़्यादा का पेमेंट नहीं कर सकते। अगर आप दिन में 20, 25, 30 ट्रांजैक्शन करते हैं तो Amazon pay के जो एप्लीकेशन है उसके हिसाब से आप 20 से ज़्यादा ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते। अगर आपने 20 ट्रांजैक्शन कर दिए तो उसके बाद में आपका ट्रांजैक्शन उस दिन के लिए बंद हो जाएगा। अगले 24 घंटे के लिए आपको इंतजार करना पड़ सकता है पेमेंट करने के लिए, तो सावधान रहिए। फ़ोन पे मैक्सिमम लोग जो हैं आज की डेट में फ़ोन पे यूज करते हैं, तो उनके लिए भी एक बैड न्यूज़ है। फ़ोन पे की लिमिट है एक दिन की एक लाख रुपए। एक दिन में एक लाख रुपए मैक्सिमम पे कर सकते हैं, इससे ज़्यादा पेमेंट नहीं कर सकते। और ट्रांजैक्शन की लिमिट भी इसकी बीस है, मैक्सिमम एक दिन में बीस ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते। तो अगर आपको भी आदत है हर छोटे से छोटे अमाउंट को पे करने की online, चाहे वो दस बीस पचास रुपये का हो, हज़ार दो पाँच सौ का हो, हर एक पेमेंट आप online करना चाहते हैं तो थोड़ा सावधानी से बचिए। दूसरा है Google pay. Google pay की लिमिट भी अब एक लाख रुपए है। मैक्सिमम लोग Google pay भी यूज करते हैं। कोई सोचते हैं मैं Google pay पे कर ले रहा हूँ, तो Google pay की लिमिट तो और ही ज़्यादा कम है, सिर्फ दिन में दस ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। अगर आपने एक दिन में दस ट्रांजैक्शन कर दिए तो उसके बाद में आपकी लिमिट बंद, अगले चौबीस घंटे का इंतजार करिए पेमेंट के लिए। तो ऐसी चीज़ से बचिए, कहीं आप किसी दिन किसी पेमेंट के लिए फंस ना जाओ, किसी दुकान पे, किसी बेकरी की शॉप पे या किसी अन्य शॉप पे जहाँ पे आपको सामान खरीदने जाएं और आपकी लिमिट पहले ही एक्सपायर हो चुकी हो, पहले ही लिमिट ख़त्म हो चुकी हो, अगर आप वहाँ खड़े हो जाएं तो बचिए। Paytm सबसे पसंदीदा एप्लीकेशन है लोगों का, सबसे ज़्यादा लोग यूज करते हैं Paytm को। इसकी लिमिट जो है दस एक लाख रुपए पर डे का है, बीस ट्रांजैक्शन इसके भी हैं, लेकिन इसमें एक और छोटी सी लिमिट और है, आप पर हावर पाँच ट्रांजैक्शन कर सकते हो। अगर आपने एक घंटे में पाँच ट्रांजैक्शन कर दिए तो आपको रुकना पड़ेगा, ठहरना पड़ेगा, अगले घंटे का आपको इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि छठवां ट्रांजैक्शन आपका अगले घंटे में ही होगा। दिन में तो बीस ट्रांजैक्शन आप कर सकते हो, लेकिन एक घंटे में आप बीस ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते। एक घंटे में सिर्फ पाँच ट्रांजैक्शन कर सकते हो मैक्सिमम। तो इन सब चीज़ों से बचिए और online ट्रांजैक्शन को आप बहुत ही महत्वपूर्ण तरीके से यूज करिए। ये कुछ जानकारी थी जो आप लोगों तक पहुंचानी थी। ये एप्लीकेशन जो phonepe, Google pay, Amazon pay या Paytm जो आप यूज करते हैं उनमें सावधानी बरतिए। अगर ये वीडियो आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को शेयर करिए और लाइक करिए। कमेंट करके आपकी कोई जानकारी चाहते हैं तो वो जानकारी भी पूछ सकते हैं कमेंट के जरिए। कमेंट जरूर करना। धन्यवाद दोस्तों।